नमस्कार, TheRedMike में आपका स्वागत है। मैं हूं sanketupadhyay. RaeBareli का मुकाबला एकदम से सुर्खियों में आया है। देखिए, आप जानते हैं congress इसको गढ़ की तरह देखती है, लेकिन सोनिया गांधी हटके अब rahulgandhi यहाँ पर congress का चेहरा हैं, वो यहाँ के कैंडिडेट हैं और उनसे मुकाबला होगा Dinesh Pratap Singh ji का, जो कि BJP की तरफ से प्रत्याशी हैं। दिनेश जी, आपका TheRedMike में बहुत बहुत स्वागत, समय देने के लिए। सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि ये मुकाबला, इसको आप किस तरीके से देखते हैं?
पूरा देश modi जी और राहुल जी के मुकाबले को बड़े करीब से देख रहा है, तो मैं नहीं समझता कि यह मुकाबला महत्वपूर्ण होगा, महत्वहीन है। modi जी के सामने हर जगह rahulgandhi महत्वहीन दिखते हैं, RaeBareli में भी महत्वहीन दिखेंगे। अगर आप लोकसभा की दृष्टि से देखते हो तो मैं भी कहता हूं वो सोनिया गांधी के बेटे हैं और मैं RaeBareli का बेटा हूं। RaeBareli के बेटे के साथ RaeBareli की माओ का आशीर्वाद है, RaeBareli के लोगों का आशीर्वाद है। आज की तारीख में मैं rahulgandhi से बहुत आगे हूं, प्यार में, सम्मान में, क्योंकि मैंने सेवा की है। rahulgandhi जी अचानक आ गए और पूरे देश को एक धोखा देते जैसे rahulgandhi दिख रहे हैं। कभी कहते हैं अमेठी हमारा घर है, फिर थोड़े दिन बाद कह देते हैं वायनाड मेरा घर है, फिर थोड़े दिन बाद कह देते हैं RaeBareli मेरा घर है। ये घर होना, अपना होना कागज और कपड़े की तरह नहीं बदला जा सकता। इस आचरण व्यवहार का परिणाम उनको RaeBareli बड़े अच्छे से देगी।
आप ये कह रहे हैं कि वो एकदम से आए हैं तो इस वजह से RaeBareli जो है वो इसको देखेगी, लेकिन RaeBareli ने कभी congress परिवार को और congress के सदस्यों को धोखा नहीं दिया है। और जब मैं धोखे की बात करता हूं तो मैं कहता हूं चुनाव के नतीजों में आप देखिए, modi वन, modi टू, उसमें और कहीं प्रदेश में कुछ हो या ना हो, ये RaeBareli साथ रही, लेकिन अमेठी नहीं रही। तो आपको लगता है इस बार ये गांधी परिवार के किसी इंसान का उतरना, ये आपके लिए, और वो भी rahulgandhi का आना, ये आपके लिए एक सरप्राइज था? आपका भी कैंडिडेचर बहुत देर से अनाउंस हुआ, उनका आपसे भी बाद अनाउंस हुआ।
नहीं, मेरे तो पार्टी का प्रत्याशी सदैव विद्यमान रहता है, क्योंकि हमारी भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता कमल के फूल को प्रत्याशी मानकर सदैव चुनाव लड़ता है और कमल के फूल की उपस्थिति RaeBareli में सदैव रही है। नाम की उपस्थिति विलंब से हुई ये मैं कह सकता हूं, लेकिन RaeBareli का प्रत्याशी कमल खिलाने के लगातार गांव गली में जुटा हुआ है, तो वो तो प्रत्याशी मान रहा है।
rahulgandhi प्रत्याशी नहीं थे, congress के लोगों को नहीं पता था कि rahulgandhi प्रत्याशी होंगे, RaeBareli के लोगों को नहीं पता था rahulgandhi प्रत्याशी होंगे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के हर RaeBareli के हर कार्यकर्ता को पता था कि कमल का फूल हमारा प्रत्याशी है और उसके लिए लोगों ने मेहनत किया है। और अगर कमल के फूल के लिए की गई मेहनत हर किसी कार्यकर्ता जो प्रत्याशी घोषित होगा उसके काम आएगी। लेकिन rahulgandhi की मेहनत काम इसलिए नहीं आएगी कि rahulgandhi प्रस्तावित नहीं थे पहले से। ये माना जा रहा था कि rahulgandhi संभव है अमेठी से चुनाव लड़े, यहाँ से प्रियंका गांधी लड़े। तो मैं समझता हूँ कि RaeBareli प्रियंका गांधी से लड़ने के लिए तैयार थी, RaeBareli का भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता प्रियंका गांधी से लड़ने को तैयार था। तो प्रियंका गांधी और rahulgandhi में कितनी ऊंचाइयां नीचाइयां हैं ये तो मीडिया के लोग समझे, लेकिन हम लोग तो जानते हैं rahulgandhi प्रियंका गांधी में कोई अंतर नहीं है। अगर RaeBareli प्रियंका गांधी को हरा करके दस जनपद वापस भेजने के लिए तैयार थी तो rahulgandhi को भी वापस भेजा जाएगा, ये तय है।
मतलब आपका ये कहना है कि rahulgandhi और प्रियंका गांधी जो हैं उनमें बनती नहीं है।
ये उनके परिवार का विषय है, इस पर मुझे कुछ नहीं कहना कि बनती है नहीं बनती है, लेकिन जैसा हमने देखा, RaeBareli ने देखा और देश ने देखा, अमेठी से जिस प्रत्याशी को चुनाव लड़ाया गया वो हमारी RaeBareli में गांव के प्रधानी का चुनाव भी नहीं लड़ सकता। लेकिन ये नफरत के जो बताते हैं, मोहब्बत की दुकान चलाते हैं, इतनी नफरत उनको RaeBareli से है, अमेठी से है, जिसका कोई जवाब नहीं है। उन्नीस सौ बावन से दो हज़ार चौबीस तक RaeBareli की माओ की कोख से जन्मे किसी बेटे को लोकसभा का टिकट नहीं दिया गया। जब सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी अथवा गांधी नेहरू खानदान का कोई भी व्यक्ति चुनाव नहीं लड़ा तो भी RaeBareli से ही कोई प्रत्याशी थोपा गया, RaeBareli के बेटे को टिकट नहीं दिया गया। राज्यसभा की ताकत RaeBareli से मिलती थी, अपने ड्राइवर कंडक्टर को भी राज्यसभा बना दिया गया होगा, लेकिन गांधी परिवार ने कभी RaeBareli के किसी बेटे को राज्यसभा नहीं दिया। लोकसभा राज्यसभा तो छोड़ दिए, सांसदों के प्रतिनिधि भी RaeBareli के कभी नहीं हुए, RaeBareli के बेटे कभी नहीं हुए। इतना नफरत रखते हैं। ऐसे ही दिखता है कि अमेठी में बहुत अमेठी के निष्ठावान कार्यकर्ता होंगे जो जिंदगी बीत गई होगी, और किशोरी लाल शर्मा से हजार टाइम बड़े कार्यकर्ता होंगे, ताकतवर कार्यकर्ता होंगे, जनाधार का वाले कार्यकर्ता होंगे। लेकिन इस गांधी परिवार की एक नीति नियति है कि अमेठी RaeBareli का बेटा कोई दिल्ली न पहुंचने पाए, ये उनकी नीयत रहती। इसके कारण दिल्ली इनसे दूर होती चली जा रही है। ये अभिशाप है RaeBareli अमेठी की माओ का कि जिनके बेटों को कभी उन्होंने इस लायक नहीं समझा कि लोकसभा पहुंच सके अपनी उपस्थिति में भी।
तो आपका ये कहना है कि इसीलिए ऊपर से ये लोग आ जाते हैं और यहाँ से कोई रीजनल कैंडिडेट उन्होंने नहीं दिया है, यहाँ का कोई स्थानीय कैंडिडेट नहीं दिया है। अब मैं आपसे सवाल ये पूछना चाहता हूँ, 2019 में स्मृति ईरानी जी ने जो किया अमेठी में, आपको यकीन है आप वो RaeBareli में कर पाएंगे?
मुझे तो RaeBareli की जनता पर यकीन है। RaeBareli की जनता 2019 में ही अपने बेटे को सांसद बना चुकी है। सोनिया गांधी congress के प्रत्याशी के रूप में हार चुकी हैं। ऐसा संभव है, ऐसा सही है कि लोकसभा के सांसद होने का सर्टिफिकेट सोनिया गांधी को ही मिला है। As a Congress leader, as a Congress प्रत्याशी सोनिया गांधी हमसे हार चुकी हैं, क्योंकि जितना वोट सोनिया गांधी को मिला है वो समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी, अपना दल कृष्णा पटेल गुट का है। अगर सोनिया गांधी का वोट congress का वोट निकाल दिया जाए तो सोनिया गांधी हमसे बहुत वोटों से हारी हैं। और मैं समझता हूं बहुजन समाज पार्टी का प्रत्याशी इस बार मैदान में है। बहुजन समाज पार्टी का प्रत्याशी जितना वोट पिछली बार सोनिया गांधी को मिला था उससे लाख डेढ़ लाख वोट जरूर घटा देगा।
ये तो बड़ी रोचक बात आप कह रहे हैं। आप ये कह रहे हैं कि BSP का कैंडिडेट जो है वो मजबूत होगा, उस चक्कर में जो congress का जो प्रत्याशी है उनके वो काउंट नहीं होंगे वोट और स्थिति बदल जाएगी। आप तो बिल्कुल वैसे ही बात कर रहे हैं जो कि राजनीतिक रूप में उत्तर प्रदेश में अक्सर या देश में चर्चा में होता है कि मायावती कहीं ना कहीं BJP को बेनिफिट देती हैं।
अगर आप इसे बेनिफिट मानते हैं तो मान सकते हैं। मैं तो उपस्थिति की बात करता हूं कि RaeBareli लोकसभा में जब दो प्रत्याशियों के बीच चुनाव होता था तो आधा आधा वोट बंटता था। जब तीन प्रत्याशी होंगे, ट्रेगुलर फाइट होगी, तो नो डाउट कि वो तीन जगह वोट जाएगा। इसमें कौन सी बात है, कौन किसको फायदा दे रहा है, लेकिन इतना तो स्पष्ट है कि तीन प्रत्याशी मैदान में है।
तो Dinesh Pratap Singh का ये मानना है BSP का जो कैंडिडेट है वो ट्रंप कार्ड होने वाला है इस इस मुकाबले में।
अगर BSP का 2019 में लोकसभा में congress के साथ था और इस बार BSP का प्रत्याशी है, तो उतने वोट BSP के जितने हैं उतने congress के खाते से घटेंगे कि नहीं घटेंगे, इसमें कौन सी गणित मैं गलत कह रहा हूं। अगर BSP का प्रत्याशी पिछली बार RaeBareli में नहीं था, BSP का समर्थन congress के साथ था, सोनिया गांधी के साथ था, और इस समय BSP का इंडिपेंडेंट प्रत्याशी चुनाव लड़ रहा है, तो जितने वोट BSP के सोनिया गांधी के साथ 2019 में जुड़े थे इस बार डिडक्ट होंगे कि नहीं होंगे, ये सीधा सा सवाल, इसमें कोई मैं गलत तो नहीं कह रहा।
पर RaeBareli में आप जानते हैं जितने विधानसभा क्षेत्र हैं दिनेश जी, वहाँ पर ऐसा नहीं है कि समाजवादी पार्टी कमज़ोर है। समाजवादी पार्टी का भी एक यहाँ पर कार्डर है, एक वो बहुत सारे विधायक भी यहाँ से उनके चुन करके आते रहे हैं। ऐसे में आपको लगता है इस गठबंधन का उनको फ़ायदा होगा और शायद आपको नहीं, ये चिंता नहीं होती है?
जब 2019 में सोनिया गांधी हमसे चुनाव लड़ी थी, भारतीय जनता पार्टी से चुनाव लड़ी थी, तो मैं बार बार कह रहा हूं कि समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी और अपना दल कृष्णा गुट और congress चार दलों की प्रत्याशी थी। तीन दल आज, दो दल आज भी इनके साथ में हैं।
जिसका आप उल्लेख कर रहे हो समाजवादी पार्टी और congress पार्टी का, तो मैं उतना वोट तो उनको दे ही रहा हूं। मैं केवल अपना दल कृष्णा पटेल और बसपा का वोट निकाल दीजिए तो जितना वोट 2019 में मिला था, आज की तारीख में rahulgandhi मुझसे हारे हुए हैं, भारतीय जनता पार्टी से हारे हुए हैं।
तो ये तो आपने एक एक्सट्रैपोलेशन किया है कि अगर उतना ही अगर वोटिंग होगी तो उस आधार पर आप जीत जाएंगे इस बार।
तो क्या लगता है आपको सोनिया गांधी से ज्यादा वोट rahulgandhi को मिलने वाला है क्या?
हाँ,
कहाँ बात करते हो?
congress कार्यकर्ता तो बड़े उत्साहित हैं। एक तो आज हम बात कर रहे थे, उन्होंने ये भी गिना दिया है कि छह लाख पता नहीं कितना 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 से जीतेंगे rahulgandhi. तो वो उनका ये कहना है ये ट्रम्प कार्ड है, लास्ट मिनट में BJP को हमने चकमा दे दिया।
ये तो वक्त बताएगा, मैं इस पे कुछ नहीं कहूंगा।
अच्छा, अब एक सवाल मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि देखिए ये जो मुकाबला है दिनेश प्रताप सिंह जी,
अगर congress के कार्यकर्ताओं में इतना ही उत्साह था तो congress का एक प्रधान नहीं है, एक ब्लॉक प्रमुख नहीं है, एक जिला पंचायत सदस्य अध्यक्ष नहीं है, एक एमएलसी नहीं है, एक एमएलए नहीं है, ये तो congress का उत्साह कहाँ चला गया? अगर congress के कार्यकर्ताओं में इतना ही उत्साह था तो आज तक एक खाता क्यों नहीं खोल लिए? आप जिसको उत्साहित बता रहे हो और जो उत्साहित होकर छह लाख वोट गिना रहा है, उसी का उत्साह का तो परिणाम है विधानसभा में शून्य है ना, तो क्यों नहीं विधानसभा में जिता लिया? उनका उत्साह तो था, जिता लेते।
मेरा आखिरी सवाल दिनेश जी, आज हमारी RaeBareli की जनता से बहुत बात हुई, अलग अलग जगह जाकर के हमने बात किया। एक सज्जन मिले जिनका ये कहना है कि मैं मानता हूँ कि कुछ कुछ चीज़ें, नौकरी नहीं मिली, मैंने अप्लाई किया, ये किया, पुलिस भर्ती जो है उसका पेपर लीक हो गया, लेकिन मुझे ऐसे लगता है कि नरेंद्र modi ही हमारे नेता हैं। एक दूसरा मत ये था, और वो सीधा सवाल आपसे था कि मैं दिनेश प्रताप सिंह जी से ये पूछना चाहता हूँ कि वो एमएलसी थे और एमएलसी होते हुए वो भाजपा की बात करने लगे, लेकिन उन्होंने वो एमएलसी पद नहीं छोड़ा, यानी कि वो झंडा congress पार्टी का ही लेकर के चलते रहे। तो ऐसा क्यों किया दिनेश प्रताप सिंह जी ने? और जो सवाल मैंने आपसे पहले भी इस कार्यक्रम की शुरुआत में पूछा, आप congress में भी रहे, आप सपा में भी रहे, बसपा में भी रहे और अब BJP में, तो आपको लगता है ये एक संदेश है जो आपको लोगों को शायद समझाना पड़ेगा?
ये संदेश समाप्त हुए कम से कम छह साल गुजर गए। मैं 2018 में भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन किया और 2019 में इस RaeBareli की देवतुल्य जनता ने मुझे पौने चार लाख वोट दिया। तो जो लोग मुझसे ये सवाल करते हैं, ये सवाल कब का ख़त्म हो चुका है, इस सवाल का कोई मतलब नहीं। लेकिन आपने विषय उठाया तो मैं कह सकता हूँ, वो बेचारे जो सवाल कर रहे हैं, हो सकता है उनको बाकी सब ज्ञान हो, इस तरह का संवैधानिक ज्ञान हो सकता है ना हो। मैं RaeBareli की विधान परिषद में इकलौता सदस्य था एक सदस्य को दो तिहाई बहुमत साबित करने के लिए कितना वोट चाहिए? क्या एक शरीर को काट करके दो तीन भागों में बांट करके एक भाग अलग और दो भाग अलग किया जा सकता है? तो मैं अकेला चूंकि हाउस में था तो मेरे ऊपर दल बदल कानून नहीं लागू होता, इसलिए मैं एमएलसी बना रहा और लोकसभा का चुनाव लड़ गया। संवैधानिक परिस्थितियां अगर मेरे विपरीत होती तो लोक विधान परिषद की सदस्यता से इस्तीफा देता और चुनाव लड़ता। लेकिन जब मैं अकेला ही सदन में था विधान परिषद के सदस्य के रूप में, जिसमें दल बदल कानून उन्हीं पर लागू होता है जो दो तिहाई बहुमत काटते हैं, तो तो ये ये संकट था।
समझ एंटी एंटी डिफेक्शन लॉ नहीं लगा।
हो सकता है वो बेचारे जिन्होंने आपसे सवाल किया हो ये संवैधानिक विषय ना जानते हो, इसलिए उन्होंने कहा होगा। और मैं इतना मानता हूं कि 2019 में अगर मुझे पौने चार लाख वोट मिला है तो इस बार मुझे छः लाख से ऊपर वोट मिलेगा, इसमें कोई दुविधा नहीं है। और अगर सब, मैं पहले कह चुका हूं कि पिछले चुनाव में आमने सामने फाइट थी और इस बार रेगुलर फाइट है, उतने वोट की आवश्यकता इस समय जीतने और लड़ने के लिए नहीं है जितने 2019 में थी।
जी। आपने बोला RaeBareli और अमेठी के लालों को टिकट क्यों नहीं दी? आपने बोला RaeBareli और अमेठी के लाल जो हैं उनको, या यहाँ के जो लोग हैं उनको टिकट नहीं दिए है congress पार्टी ने, बाहर के लोगों को टिकट क्यों देते हैं और वो प्राथमिकता क्यों देते हैं? अब इस लॉजिक के हिसाब से मेरे मन में एक सवाल आया, मैंने सोचा पूछ दूं, स्मृति ईरानी भी तो अमेठी की नहीं है, वो भी तो बाहर की हैं।
तो दिनेश सिंह तो RaeBareli के हैं। अगर आप ये कहोगे तो मैंने जो कहा कि उन्नीस सौ बावन से 2024 तक किसी को नहीं दिया गया। भारतीय जनता पार्टी ने स्मृति ईरानी जी से पहले बहुत सारे स्थानीय कैंडिडेट दिए हैं। डॉक्टर संजय सिंह अमेठी के रहने वाले हैं और भारतीय जनता पार्टी के एमपी थे और देश में मिनिस्टर थे। यह जो मैं कह रहा हूं ये भारतीय जनता पार्टी पर लागू नहीं होता। RaeBareli में दो बार भारतीय जनता पार्टी के अशोक सिंह RaeBareli की मां की कोख से जन्मे बेटे हैं, जिन्होंने यहां के सांसद रहने का सौभाग्य हासिल किया है। congress के टिकट पर कोई भी प्रत्याशी RaeBareli और अमेठी में नहीं उतारा जाता, मेरा ये कहना है। RaeBareli और अमेठी में भारतीय जनता पार्टी ने RaeBareli और अमेठी के माओ की कोख से जन्मे बच्चों का सम्मान किया है, हमेशा टिकट दिया है और सांसद बनाया है।
RaeBareli में बहुत सारी, और फिर क्योंकि उसी लड़के की मुझे बात याद आई, उसने ये बोला कि बहुत सारी यहाँ पर फैक्ट्री खुली, आईटीआई था, सब तमाम चीज़ें जब सोनिया गांधी सांसद थी और यूपीए की सरकार थी, उनका एक आरोप ये है कि वो सब जो हैं उनमें न वैकेंसीज भरी जा रही हैं, इस पिछले दस साल में उनका भला नहीं हुआ है जिस तरीके से पहले होता था।
जो काम modi जी इस समय कर रहे हैं वो काम भी तो कभी नहीं हुआ। modi जी के हाथों में देश सुरक्षित है। जब modi जी नहीं थे तो देश के रेलवे स्टेशन, बस स्टेशन पे लिखा होता था किसी अजनबी वस्तु को छुओना बम हो सकती है। तो आप हमको बताओ, अगर modi जी के आते हम देशवासी सुरक्षित हैं?
अगर ज़्यादा काम कर रहे हैं, RaeBareli में गंगा एक्सप्रेसवे बन रहा है, क्या इससे पहले कभी गांधी परिवार ने कोई एक्सप्रेसवे RaeBareli में बनाया? RaeBareli में जितने RaeBareli जितने फोर लेन बन रहे हैं, क्या उतने फोर लेन कभी बने?
तो बात रोजगार की थी दिनेश।
मैंने आपसे कहा RaeBareli से अयोध्या धाम फोर लेन, RaeBareli से प्रयागराज फोर लेन, RaeBareli से कानपुर फोर लेन आज बन रहा है। RaeBareli में गंगा एक्सप्रेसवे बन रहे हैं। ये काम भी तो कभी गांधी परिवार वाले नहीं कर पाए, इतिहास में कभी नहीं कर पाए।
दिनेश जी, सवाल सवाल नौकरी का था, नौकरी।
किसी की शिकायत मैं सब आप, आप चुनाव ओवरऑल परिणाम पर होता है। मुझे बताओ ओवरऑल देशवासी modi जी के साथ हैं कि नहीं है? ओवरऑल की बात करो। अगर कोई भी आदमी परिपूर्ण नहीं हो सकता, ब्रह्म परिपूर्ण है, भगवान परिपूर्ण होता है, मनुष्य जो भी होगा उसमें थोड़ा बहुत कमियां होंगी और जो दायित्वों का निर्वहन करेगा उसे कुछ ना कुछ चूक होना, छूट जाना अच्छा है। जो दायित्वों का निर्वहन नहीं करता है, केवल देखता रहता है। अगर मैं आज आपको चाय पिलाऊं तो आप कह दोगे चाय में चीनी कम है, लेकिन जिसने आपको कभी चाय नहीं पिलाई उस पर आप क्या आरोप लगा पाओगे? तो दायित्वों का निर्वहन करने वाले से भूल चूक होती है। हो सकता है किसी कार्यकर्ता को कोई शिकायत हो, लेकिन बहुत सारी खुशियां भी उसको है। उसी कार्यकर्ता का जवाब ये भी है कि हमारे नेता modi जी हैं, अगर ये कह रहा है उसके बावजूद तो आप क्या समझते हो कि modi जी की स्वीकार्यता नहीं है? धन्यवाद।
चलिए, मेरा सवाल नौकरी पर था, लेकिन आपने और तमाम चीज़ों को बताया। बहुत बहुत धन्यवाद। आप कह रहे हैं छः लाख वोट आपको मिलेंगे, देखते हैं अब क्या नतीजा आता है। बहुत धन्यवाद दिनेश जी, थैंक यू.